Hello friends, welcome to golden career. IBPS PO की interview क्लासेस चल रही हैं। एक और नया टॉपिक हम लेकर आ गए हैं। अगर आपने interview क्लासेस अभी तक ज्वाइन नहीं की हुई हैं तो interview क्लासेस ज्वाइन कर लीजिए ताकि आप ये वीडियो जो है पूरी की पूरी देख पाएँ। और अगर आपने interview क्लासेस ज्वाइन कर ली हैं तो अपना अकाउंट लॉगिन करके वीडियो देखिए, आपको ये इंट्रो पार्ट भी नहीं सुनना पड़ेगा, साथ ही आप जो है पूरी वीडियोज़ वहाँ पर देख पाएंगे। तो interview क्लासेस ज्वाइन करिए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, अस्सी से ज़्यादा मार्क्स आप इजी स्कोर कर पाएंगे। अगर रिव्यू देख रहे हैं हमारे interview क्लास के तो यहाँ पॉज करके आप देख सकते हैं। एंड जब आप एक बार interview क्लास ज्वाइन करके लॉगिन करते हैं तो आईबीपीएस की interview के लिए लॉगिन करेंगे तो देखिए वीडियोस ऑलरेडी अपडेटेड हैं, सारे वीडियोस अपडेट कर दिए गए हैं। इस तरह करके आप हिंदी लैंग्वेज में देख सकते हैं। और यहाँ पर आप जब इंग्लिश पे क्लिक करेंगे तो इंग्लिश में वीडियोस दिखेंगे। यहाँ से आप डेली न्यूज़पेपर एक्सेस कर सकते हैं हिंदी और इंग्लिश में, करंट अफेयर्स। और इसी तरह पीडीएफ सेक्शन में जाएंगे तो interview के लिए बहुत सारी देखिए पीडीएफ दी गई हैं जो पर्टिकुलरली interview के लिए हैं, इनको भी आप जरूर पढ़िए। चलिए अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एंड डिस्क्रिप्शन बॉक्स में interview क्लास ज्वाइन करने का लिंक चेक करिएगा। एंड कोई डाउट है तो आप हमें मेल कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। देखिए NEW UMBRELLA ENTITY जो है वो एनपीसीआई की जगह पर नहीं आ रही है। बहुत लोग यहाँ बहुत जगह लिखा हुआ है एनपीसीआई की जगह पर आएगी, वो एनपीसीआई के कंपटीशन में आएगी। ठीक है, अब हम एनपीसीआई का पहले बैकग्राउंड जानना बहुत जरूरी है। ऑल्दो एनपीसीआई को पूरा कवर किया है तो बहुत ही ब्रीफ में देख लेंगे। ये एक इनिशिएटिव है Reserve Bank of India and IBA का, जो कि इंडियन बैंक एसोसिएशन है, ठीक है, जो कि सभी रिटेल पेमेंट सेटलमेंट सिस्टम को ऑपरेट करती है। ठीक है, दो हज़ार आठ में फाउंडेड इन द ईयर दो हज़ार आठ है, यहाँ पे दो हज़ार आठ में ये बनी थी। नॉट फॉर प्रॉफिट कंपनीज है, ठीक है, और ये कंपनीज एक्ट दो हज़ार तेरह के सेक्शन एट के जो अंडर जो है रजिस्टर की गई है। अगर हम बात करें एनपीसीआई के प्रोडक्ट कौन-कौन से हैं तो ये सारे प्रोडक्ट हैं NFS, IMPS, AEPS, CTS, RuPay, NACH, APBS, star nine nine hash जो कि बिना इंटरनेट की पेमेंट ट्रांसफर होता है, UPI, Bharat bill pay, NETC, Bhim, Bharat QR, Bhim Aadhaar pay. ठीक है, लेकिन ये एक सिंगल बॉडी है Reserve Bank of India and IBA द्वारा जो बनाई गई है, जो जितने भी पेमेंट सेटलमेंट्स इंडिया में हैं उनको ऑपरेट करती है। इवन जो सीटीएस है, चेक ट्रंकेशन सिस्टम यहाँ पे लिखा हुआ है, वो भी जो है एनपीसीआई ने प्लेटफॉर्म प्रोवाइड किया हुआ है, उसी के थ्रू ऑपरेट होता है। अब जो NEW UMBRELLA ENTITY आ रही है वो इसके कंपटीशन में आएगी। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने क्यों ऐसे रिकमेंडेशन दी ये आपको इस वीडियो में पता चल जाएगा। क्या उनका जो कंपनीज आएंगी उनको मिनिमम मतलब क्या रिक्वायरमेंट होगी, उनके बेनिफिट उससे क्या होगा, सारी चीज़ें हम इस वीडियो में यहाँ पर कवर करेंगे। अब देखिए NEW UMBRELLA ENTITY, देखिए need to bring in other entities, क्यों ये नीड क्यों अराइज हुई, ठीक है, ताकि एक effective digital payment ecosystem build किया जा सके। अभी क्या है, एनपीसीआई का प्रभुत्व है, मतलब एनपीसीआई अकेली है, वो जो चाहे वो करेगी, जैसा सिस्टम चाहे वैसा करेगी, कोई कंपटीशन में नहीं है। ठीक है, तो यहां पर अदर एंटिटीज को लाने की जरूरत ये पड़ी कि एक इफेक्टिव डिजिटल पेमेंट का एक इकोसिस्टम क्रिएट किया जा सके। जो मोनोपोली है एनपीसीआई की, एनपीसीआई की मोनोपोली मतलब, मतलब जो है हम ही हैं, हमारे कंपटीशन में कोई नहीं है, जो मन करेंगे। अच्छा, एक एग्जाम्पल से समझिए।
मानो यहाँ पर सारे मोबाइल ऑपरेटर्स चले जाएं, सिर्फ और सिर्फ जियो या फिर मैं एक पर्टिकुलर नाम नहीं लूंगा, एयरटेल या वोडाफोन या बीएसएनएल, जो भी ऑपरेटर, इनमें से कोई एक रह जाए, बाकी सब चले जाएं, तो फिर वो क्या करेगा, फिर मनमाने प्राइस रखेगा, फिर मंथली रिचार्ज आपको हज़ार का देगा तो भी आपको करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि भैया बिना मोबाइल फ़ोन के तो रह नहीं पाओगे, बिना इंटरनेट के तो रह नहीं पाओगे। अब हज़ार रुपये मांग रहा है, सर्विस यूज़ करनी है तो हज़ार रुपये देना है। सेम केस है एनपीसीआई में, लेकिन एनपीसीआई की अगर यहाँ पर एनपीसीआई तो नॉट फॉर प्रॉफिट है, लेकिन अगर एनपीसीआई बिल्कुल अच्छे से काम ना करे, पेमेंट्स बार बार फेल्ड होने फेल होने लगे, आ, आपका जो रिफंड है वो इतनी जल्दी प्रोसेस ही ना हो, महीनों लगने लगे, सालों लगने लगे, कल को कल को एनपीसीआई फेल हो जाए तो फिर क्या होगा, कोई आपके पास ऑप्शन नहीं होगा ना, यूज़र कितना परेशान होगा। इसीलिए आरबीआई जो है एनपीसीआई के इक्विवेलेंट एक प्रॉफिट बेस्ड, अब एनपीसीआई जो है वो नॉन फॉर प्रॉफिट है, लेकिन जो नई एंटिटी, NEW UMBRELLA ENTITY आएगी वो प्रॉफिट बेस्ड एक एंटिटी जो है बनाना चाहती है, ठीक है, एंड जो कि जितने भी पेमेंट सर्विसेज हैं उनको प्रोवाइड करेगी और उनके बदले में फीस, ट्रांजैक्शन चार्जेस जो है वो लेगी, ठीक है। इससे क्या होगा, थोड़ा सा कंपटीशन आएगा। तो आगे बहुत सी डिटेल है इस वीडियो में NEW UMBRELLA ENTITY के बारे में जो interview के लिए इंपॉर्टेंट है वो अभी हम देख लेते हैं। NEW UMBRELLA ENTITY है क्या? देखिए ये एक प्रॉफिट बेस्ड कंपनी है, पहली बात, ठीक है। डिफरेंट फाइनेंशियल प्लेयर्स होंगे जो इसमें बिड कर सकते हैं, जो इसमें बनाने के लिए एप्लीकेशन दे सकते हैं। क्या करेंगे, ये एक डिजिटल पेमेंट का इकोसिस्टम बिल्ड करेंगे। ये जो होंगी ये कंपनी एक्ट 2013 के अंतर्गत बनेंगी और उसमें लिखा है may be a for profit, जो कि प्रॉफिट के लिए कंपनी होंगी, ठीक है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं कि नॉट फॉर प्रॉफिट होंगी, प्रॉफिट के लिए कंपनी बनेगी। एंड इसको जो आ, आपका पेमेंट सेटलमेंट सिस्टम एक्ट 2007 है उसके अंडर सेक्शन 4 में जो है ये कम, इनको जो है जो ये कंपनीज बनेंगी इनको ऑथराइज किया जाएगा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा। तो अगर interview में ये पूछते हैं कि Reserve Bank of India payment settlement system के किस एक्ट के, मतलब एक्ट के किस सेक्शन के अंतर्गत जो है NEW UMBRELLA ENTITY को ऑथराइज करेगी, तो वो है आपका सेक्शन 4। नोट्स आप बनाते चलिएगा जितने भी आप चीजें आपको पढ़ाई जा रही हैं। तो ये है आपका न्यू।
Ten percent, fifty crore at the time of making an application, मतलब जब एप्लीकेशन देंगे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पास तो मिनिमम फिफ्टी करोड़ का जो है वहां पर देना होगा आपको आ, पैसा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को एज ए एप्लीकेशन फी समझ लीजिए। उसके बाद जो बैलेंस कैपिटल है, ठीक है, वो आपको जब ऑपरेशन स्टार्ट कर देंगे उस समय अवेलेबल करानी होगी। मतलब जब एक बार कंपनी सेटअप हो जाएगी, जब ऑपरेशन में आ जाएगी, तब वो जो है कैपिटल वहां पर उसको शो करनी होगी, ठीक है। द प्रमोटर जो ग्रुप है, जो मतलब कंपनी होगी, उसके जो प्रमोटर्स होंगे, जो उनकी जो शेयर होल्डिंग है वो मिनिमम 25% तक जो है पाँच साल की बिजनेस के बाद जो है डाइल्यूट की जा सकती है, मतलब कम किया जा सकता है, ठीक है। मानो 40% का उनका इन्वेस्टमेंट था तो वो 25% तक जो है कम किया जा सकता है। और हर समय ईच मतलब ऑल द टाइम आपको मिनिमम 300 करोड़ की नेटवर्थ उस कंपनी के पास होनी चाहिए हमेशा। अब इसके फंक्शन क्या होंगे, ये कंपनी करेगी क्या, न्यू पेमेंट स्टैंडर्ड्स बना बनाएगी, न्यू मेथड्स और न्यू टेक्नोलॉजी को इंप्लीमेंट करेगी, नया क्लियरिंग एंड सेटलमेंट सिस्टम जो बनाएगी उनको ऑपरेट करेगी, ठीक है, जो भी आपके उसके साथ रिस्क एसोसिएट है उनको आइडेंटिफाई करेगी और मैनेज करेगी। साथ में जो इंटीग्रिटी है रिटेल पेमेंट सिस्टम की उसको प्रिजर्व करना होगा। एंड बाकी जो है सिस्टम है जो कि नेशनली और इंटरनेशनली दोनों जो है आ, उसको प्रिवेंट करना होगा, किसी तरह का फ्रॉड ना हो पाए, किसी तरह की जो चैलेंजेस आ रहे हैं जो सिस्टम को अफेक्ट कर रहे हैं उनको टैकल कर पाएँ। एंड उसके साथ ही जो है फेयर पॉलिसीज़ होनी चाहिए, फेयर पॉलिसीज़ होंगी इनकी साथ में। और अगर पेमेंट सेटलमेंट सिस्टम जैसा कोई और बिजनेस मॉडल है उनके पास जो उस सिस्टम को और जो है फ़ायदा पहुंचा सकता है और स्ट्रेंथ कर सकता है, उनको प्रोवाइड कर सकता है, तो उनको भी वो ऑपरेट कर सकते हैं, ठीक है। एंड बाकी जो ये कंपनीज हैं जो रिजर्व बैंक का पेमेंट सेटलमेंट सिस्टम है उसमें भी जो है वो ऑपरेट, उनको भी इंक्लूड कर सकते हैं। इसके लिए वो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के साथ अगर रिक्वायर्ड हुआ तो एक करंट अकाउंट भी मेंटेन करेंगी। तो ये है कंप्लीटली आपका NEW UMBRELLA ENTITY। उम्मीद करता हूँ बढ़िया से आपकी समझ में आ गया होगा। एंड अगर हम बात करें कि कौन-कौन से प्लेयर्स हैं जो इसमें इंटरेस्टेड हैं, तो इसमें है आपका Reliance Industries, Facebook, Google, Amazon, Visa Inc, ICICI Bank Limited, Axis Bank, Pine Labs, BillDesk, Paytm and Ola के साथ मिलकर कुछ companies, financial software and system with Indian Bank, Central Bank of India, NABARD, India Post Payment Bank, FIS, Union Bank of India and PNB मिलके, वो तो हो ही गया है, ठीक है। तो ये सारे जो प्लेयर्स हैं ये इंटरेस्टेड हैं एक नई एंटिटी को बिल्ड करने में। तो ये था पूरा न्यू अम्ब्रेला बॉडी के बारे में। एंड अगर हम चैलेंजेस की बात करें तो यहाँ पर चैलेंजेस ये होंगे कि जो न्यू एंटिटी होगी ये मेड फॉर प्रॉफिट है, तो डेफिनेटली इनके चार्जेस जो है हाई होंगे। एंड कुछ प्लेयर्स ऐसे हैं जो इसमें इंटरेस्टेड हैं, साथ ही साथ आप उनका जो शेयर होल्डिंग एनपीसीआई में भी है, तो यहाँ पर कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट जनरेट हो सकता है, तो ये इनके लिए चैलेंजेस होंगे। तो अब मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये पूरी वीडियो अच्छे से समझ में आ गई होगी। इंटरव्यू में कुछ भी पूछते हैं तो आप बता पाएंगे, आपको आइडिया लग गया होगा। अच्छी लगी है वीडियो तो प्लीज़ एक दो बार और देखिए, नोट्स बना लीजिए और बढ़िया से इंटरव्यू देकर आइए। होपफुली golden career आपकी प्रिपरेशन में हेल्प जरूर कर रहा होगा। Thank you and all the very best for your future.